हाय फ्रेंड्स, मैं आपकी पूजा, Pooja ki rasoighar में आपका स्वागत है। आज से बर्तन मांजना हुआ आसान, बर्तन मांजने का झंझट होगा ख़त्म। मैं आपके लिए एकदम नई से नई kitchen tips लेके आई हूँ। बहुत ही यूज़फुल टिप्स है। वीडियो आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। वीडियो जरा सा भी अच्छा लगे तो अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी हेल्प मिल सके। वीडियो पूरा देखें बिना स्किप किए, तभी आपको समझ आने वाला है। वीडियो बहुत ही अच्छा है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं ये आलू है। आलू इस तरह से हो जाता है, इसकी जड़ निकल जाती है। ज़्यादा दिन हम रख देते हैं, यूज़ नहीं करते हैं तो आलू इस तरह से ख़राब होने लगते हैं। आलू ख़राब ना हो इसके लिए आपको क्या करना है, इस तरह से लहसुन लीजिए और आलू के बीचों बीच में रख दें। जब आप मार्केट से आलू लाएँ तो इस तरह से लहसुन इसमें रख देंगे तो आलू ज़्यादा दिन तक चलेंगे, ख़राब बिल्कुल नहीं होने वाले। दूसरी टिप्स देख लीजिए, यह पेपर है। न्यूज़पेपर आप लेके इस तरह से गोली बना सकते हैं। इस तरह से गोल गोल बना के आप आलू में रख देंगे तो इससे भी आलू ख़राब नहीं होता है, नमी नहीं आती है। क्योंकि यह पेपर इसमें मोड़ के आप रखेंगे तो आलू में नमी नहीं आएगी, नमी नहीं आएगी तो यह सड़ेगा नहीं और ना ही जड़ें निकलेंगी। छोटी सी टिप्स है, कमाल की है। मैंने आपको आलू की दो टिप्स बताई, जो आपको पसंद आए आप यूज़ कर सकते हैं। आपको वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। अगली टिप्स भी बहुत ही यूज़फुल है। ये आप देख सकते हैं फिनाइल की गोली है। फिनाइल की गोली हम कपड़े में डालते हैं ताकि कीड़े वगैरह ना लगें और बदबू ना आए, क्योंकि बरसात में अजीब टाइप की स्मेल आने लगती है और कीटाणुनाशक यह होता है, यह कीटाणु को भगाता है। आप चाहें तो इसमें डाल सकते हैं। ये वॉश बेसिन है। इस तरह से फिनाइल की गोली आप इसमें डाल देंगे तो cockroach नहीं आएंगे, कीड़े मकोड़े बिल्कुल आपके घर में नहीं आएंगे और ना ही बदबू देगा, क्योंकि बरसात में किचन सिंक हो या wash basin हो, हमेशा बदबू देने लगता है और बहुत ही ख़राब लगता है। जब आपके पास फिनाइल की गोली हो तो इस तरह से आप इसमें डाल दें। अगर आपके वहाँ छोटे बच्चे हों तो बिल्कुल ना डालें, क्योंकि छोटे बच्चे इसे खेल खेल में मुंह में डाल लेंगे। अगर छोटे बच्चे ना हों तभी इसे इस्तेमाल करें। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। यह पापड़ को लेके है। आप कोई भी पापड़ ले लीजिए, बरसात में इस तरह से देखिए एकदम रोटी जैसा हो जाता है, एकदम मुलायम हो जाता है और खाने में भी अच्छा नहीं लगता है। इसे आप फ्राई करेंगे तो भी यह मुलायम रहेगा। इसके लिए आपको क्या करना है, मैं आपको बहुत ही कमाल की टिप्स बताने वाली हूँ, क्योंकि धूप भी नहीं निकल रही है, बारिश हो रही है तो इसे सुखा भी नहीं सकते हैं। छोटी सी टिप्स है लेकिन बहुत ही काम की है। जब आप खाना बनाएं, जैसे आप सब्जी छौंकते हैं या कुछ भी बनाते हैं, इसका ढक्कन गर्म रहता है, तो आप क्या करें, इस पे आप पापड़ रख दें। कोई भी पापड़ हो, इस तरह से गर्म पे रख देंगे तो यह धीरे-धीरे इसकी नमी सोख लेता है और पापड़ एकदम क्रिस्पी हो जाते हैं। इसे आप दोबारा यूज़ कर सकते हैं। इसे अलट पलट के इस पर सेक लीजिए, जैसे पापड़ गर्म हो जाए।
देखिए, आपको अलग से गैस भी नहीं इस्तेमाल करनी है। जब आप खाना बनाएं कुछ भी तो इस पर पापड़ रख के अलट पलट के सेक लेंगे। जब यह ठंडा हो जाएगा तो एकदम क्रिस्पी हो जाएगा। आप इसे आगी में भी भून सकते हैं, फ्राई भी कर सकते हैं, जैसे मन हो वैसे आप खा सकते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको विश्वास हो जाएगा। पापड़ एकदम क्रिस्पी हो जाएंगे, धूप की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। आप मेरा वीडियो किस देश, किस प्रदेश और किस सिटी से देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर, ताकि मुझे पता चल सके मेरा वीडियो कहां कहां देखा जा रहा है। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। मूंगफली सभी को बहुत पसंद होती है, लेकिन इसे छीलना पड़ता है तो नाखून दर्द होने लगता है और बच्चों को भी देना पड़ता है तोड़ के तो भी नाखून दर्द होता है। मैं आपको ऐसी टिप्स बताने वाली हूँ कि बहुत ही आराम से आप ढेरों मूंगफली को तोड़ सकते हैं, आसानी से आपके नाखून भी नहीं दर्द होंगे। देखिए, मैंने एक मूंगफली लिया है और इस तरह के देखिए कपड़ा दबाने वाली पिन है, इस तरह से इससे आप दबा दीजिए तो बहुत ही आसानी से यह पट से खुल जाता है और आप आसानी से छील सकते हैं, आपका नाखून भी नहीं दर्द होगा। इस तरह से छोटी छोटी टिप्स फॉलो करके हम काम को बना सकते हैं आसान। आप देख सकते हैं इस तरह से ढेरों मूंगफली आप छील सकते हैं। इसकी जगह प्लास्टिक वाला हो कपड़ा दबाने वाला, उससे भी हो जाता है, बहुत ही आसानी से हो जाता है। देखिए इस तरह से दबाएंगे तो इसका मुंह खुल जाता है और आसानी से ये दाना छोड़ देता है। आपको नाखून लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और ना ही आपके नाखून दर्द होंगे। आपने देखा मैंने कितनी मूंगफली इसी से दबा के छील ली है। इस तरह से आप भी ढेरों मूंगफली छील सकते हैं। छोटी सी टिप्स है लेकिन बहुत ही कमाल की है। कुछ ही मिनटों में सारी मूंगफली आप आसानी से छील सकते हैं। इस तरह से छील के बच्चों को भी दे सकते हैं, खुद भी खा सकते हैं। यह टिप्स कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। छोटी छोटी टिप्स फॉलो करके हम काम को बना सकते हैं आसान। आप देख सकते हैं मैंने पुरानी कंघी ली है और एक ब्लेड लिया है। आप सोच रहे होंगे पूजा ये क्या कर रही है, आपको आगे वीडियो में बहुत ही ये पसंद आने वाला है। देखिए इस तरह से आपको ब्लेड ले लेना है और पुरानी कंघी और इस तरह से चिपकाने के लिए फेविक्विक, कुछ भी चिपकाने वाला हो जिससे आसानी से यह चिपक जाए, दोबारा यह छोड़े नहीं। इससे क्या बनने वाला है आप आगे वीडियो में देख सकते हैं, बहुत ही आपको पसंद आने वाला है। इस तरह से पुरानी कंघी ले लीजिए और उसमें फेविक्विक लगा लीजिए और उसके बाद आपको इस तरह से ब्लेड चिपका देना है। देखिए यह टूल्स बन गया है। अब इसे छोड़ देंगे, थोड़ा सूखने देते हैं। इससे क्या करना है आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। आपके घर में टेप तो होता ही है, अक्सर हम टेप का काम करते हैं और जब इसे काटना होता है तो बहुत दिक्कत होती है, हमें कैंची वगैरह खोजनी पड़ती है। लेकिन आप इस टूल का इस्तेमाल करेंगे तो आपको कैंची वगैरह कुछ भी नहीं खोजनी पड़ेगी। चलिए देखते हैं इसे यूज़ कैसे करना है। आप देख सकते हैं मैंने टेप लिया है, मैंने काला वाला टेप लिया है जो लाइट में यूज़ किया जाता है। आप कोई भी टेप ले सकते हैं, बहुत ही आसानी से यह कट जाता है। देखिए इस तरह से इसमें डालना है।
जब इसको ऊपर की तरफ खींचेंगे तो यह ब्लेड से आसानी से टेप कट जाता है। आपको किसी की मदद की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, बहुत ही आसानी से आप टेप इस तरह से काट लेंगे। मैंने एक आपको काट के दिखाया, एक और काट के मैं दिखाती हूँ कैसे करना है। देखिए इसमें इस तरह से डाल देना है और हल्का सा आप खींचेंगे तो बहुत ही आसानी से टेप कट जाता है। देखिए यह टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। आपका काम होगा आसान, घंटों का काम होगा मिनटों में।
सभी टिप्स एक से बढ़कर एक है, क्योंकि नई टिप्स है, आपको बहुत ही पसंद आने वाली।
अगली टिप्स चूड़ी को लेके है। जब हमें कहीं जाना रहता है, हाथ में चूड़ी पहनना रहता है तो हाथ में चूड़ी छोटी पड़ती है, हम पहन नहीं पाते हैं। हम क्या करें सोचते हैं, तो कभी साबुन लगाते हैं हाथ में तो कभी ऑयल लगाते हैं। मैं आपको ऐसा तरीका बताने वाली हूँ, इस पॉलीथीन की मदद से आप बहुत ही आसानी से छोटी से छोटी चूड़ी आसानी से पहन सकते हैं। चूड़ी, कंगन कुछ भी आप पहन सकते हैं। देखिए मैंने पॉलीथीन पहन लिया है और इस तरह से देखिए मैं डालती जा रही हूँ हाथ में, कितनी आसानी से पॉलीथीन की मदद से कैसे यह चूड़ी चढ़ गई। देखिए अब इस तरह से पॉलीथीन निकाल लेना है। ना आपको हाथ में तेल लगाना है, ना साबुन लगाना है, कुछ भी नहीं लगाना है। बहुत ही आसानी से आप इस तरह से कहीं भी चूड़ी पहन सकते हैं। कहीं भी जाएं एक पॉलीथीन रख लें, आसानी से चूड़ी चेंज कर सकते हैं। शादी या पार्टी में कहीं भी आपको जाना हो, छोटी सी टिप्स है लेकिन बहुत ही कमाल की है। मुझे यकीन है आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। देखिए ये बहुत छोटी चूड़ी है, तब भी हाथ में बहुत ही आसानी से मैंने पहन लिया है। यह टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। यह टिप्स आपको अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली दोस्तों में शेयर करें ताकि उन्हें भी हेल्प मिल सके। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। कमाल की ये सारे काम आपके होने वाले हैं आसान। आप देख सकते हैं मैंने बोतल ले रखी है, इसे देखिए मैंने काट लिया है। यह ऊपर भाग आपको ज़रूरत लगेगा, स्क्रबर मैंने लिया है और ये बोतल का। अब ये है फेविक्विक, इसे चिपकाने के लिए इसी से चिपकाइएगा, इससे बहुत ही आसानी से चिपक जाता है और छूटता भी नहीं है। देखिए इस तरह से इस पे लगा देना है चारों तरफ ताकि मजबूती से यह चिपक जाए। देखिए अब इस तरह से स्क्रबर में आपको इस तरह से दबा देना है और इसके चारों तरफ इसे लगा देना है। अच्छी तरह चिपक जाएगा या दोबारा कभी नहीं खुलेगा। इससे बहुत ही अच्छी क्लीनिंग होती है। मैं आगे वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। आप मेरा वीडियो किस देश, किस प्रदेश और किस सिटी से देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताएँ ताकि मुझे पता चल सके मेरा वीडियो कहाँ कहाँ देखा जा रहा है। ये तैयार हो चुका है, चलिए इसे यूज़ कैसे करना है मैं आपको बताती हूँ। देखिए इसका ढक्कन मैंने निकाल दिया है, इसका ढक्कन निकाल लेना है। अब इसके अंदर डिटर्जेंट भरेंगे। आपके पास जो भी क्लीनर है वह भी डाल सकते हैं। डिटर्जेंट हो तो डिटर्जेंट डाल सकते हैं, जिससे आपको सफाई करनी है इसमें आप डाल दीजिए। मैंने थोड़ा सा डिटर्जेंट डाला है। देखिए
मैंने थोड़ा सा इसमें डिटर्जेंट डाल दिया है, इससे बहुत ही अच्छी क्लीनिंग होती है। जब आपको लगे आपके हाथ में चोट लगी है या आपको गंदगी नहीं छूना है, हमेशा सबका गंदा रहता है, हाथ लगाने का मन नहीं करता है, लेकिन आप इस तरह से जब करेंगे तो आपके हाथ में लगेगा भी नहीं, बहुत ही आसानी से सफाई हो जाएगी। देखिए कुछ इस तरह से बहुत ही आसानी से बिना हाथ लगाए आप घर की सफाई कर सकते हैं। चलिए इसका अगला यूज़ मैं बता रही हूँ। किचन गंदा हो जाता है, चिपचिपा हो जाता है, उसे कैसे साफ़ करें। अगर आपके हाथ में चोट लगी है या कटा हुआ है, अक्सर लेडीज़ सब्जी काटती हैं तो हाथ कट ही जाता है और सर्फ हाथ में लगने लगता है। इस तरह से आप हल्का सा पानी लगा के टाइल्स वगैरह साफ़ कर सकते हैं। किचन का टाइल्स, बाथरूम का टाइल्स, कहीं का भी साफ़ कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से यह साफ़ हो जाता है। क्योंकि कुछ लोग के हाथ में एलर्जी होती है, सर्फ या साबुन या कोई भी क्लीनर छूते हैं तो उनके हाथ में एलर्जी हो जाती है। लेकिन आप इस तरह से यूज़ करेंगे तो आपके हाथ में एलर्जी नहीं होगी। आपको बर्तन भी धोना है तो आप इस तरह से धो सकते हैं। जैसे प्लेट में धो के आपको दिखा रही हूँ, थोड़ा सा पानी डालिए, इसके अंदर डिटर्जेंट है। जब आप इस तरह से गोल गोल घुमाएंगे तो यह बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाता है। अगर आपका हाथ कटा हुआ हो या हाथ में एलर्जी हो तो बहुत ही आसानी से आपका काम हो जाएगा। बहुत ही अच्छा ये काम करता है। एक बार आप बना के ज़रूर ट्राई करें, आपको विश्वास हो जाएगा। छोटी सी टिप्स है लेकिन बहुत ही कमाल की है, आपके बहुत ही काम आएगी।
इन सभी टिप्स एंड ट्रिक्स में से आपको कौन सी टिप्स पसंद आई कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, मेरा चैनल देखते रहें। बाय।